हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पीयूष राज बदानी। आज हम लोग जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है solubility of ionic compound. तो ज़्यादातर आयनिक कंपाउंड को वाटर में सॉल्युबल किया जाता है। तो कौन से फैक्टर होते हैं जो आयनिक कंपाउंड की solubility को अफेक्ट करते हैं? तो सबसे पहली बात कि आयनिक कंपाउंड में जब आयनिक कंपाउंड को वाटर में डाला जाता है जैसे NaCl, तो उसको वो टूटता है Na plus और Cl minus में। तो हम सारे लोगों को पता है कि कोई भी जो आयनिक कंपाउंड होता है उसको अगर हम वाटर में डालेंगे या किसी भी मीडियम से उसको अगर उसको कंस्टिट्यूएंट आयन में तोड़ेंगे तो एक एनर्जी रिक्वायर्ड होता है जिसका नाम है lattice energy. तो lattice energy क्या होता है, वो उतना खर्च होता है। तो सोलुबल कैसे हो जाता है कोई आयनिक कंपाउंड? तो दरअसल कोई भी आयनिक कंपाउंड जब वाटर में डिसॉल्व किया जाता है तो जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम लोग समझते हैं NaCl से। NaCl को जब वाटर में डाला जाता है तो Na plus और Cl minus में टूट जाता है। तो इस टूटने के लिए एनर्जी की जरूरत होती है जिसे हम लोग lattice energy बोलते हैं। और वाटर मॉलिक्यूल्स जो होता है एक पोलर सॉल्वेंट है, और पोलर सॉल्वेंट मतलब कि कुछ वाटर मॉलिक्यूल्स इस तरीके से हम लोग उसको ड्रा कर सकते हैं। तो ये मान लीजिए पॉजिटिव चार्ज है और ये डेल्टा निगेटिव और इस पर डेल्टा पॉजिटिव है, मतलब कि जो केटायन है उसको चारों तरफ वाटर मॉलिक्यूल्स क्या करेगा, घेर लेगा, है ना। वाटर के मॉलिक्यूल्स चारों तरफ से घेर लेंगे। अब इस तरीके से ये हाइड्रेटेड आयन बन जाता है। हाइड्रेटेड आयन जो बन जाता है तो ये पॉजिटिव जो टर्मिनल है, आ, मतलब जो केटायन है पॉजिटिव और एनायन, सॉरी जो वाटर मॉलिक्यूल्स का ऑक्सीजन टर्मिनल है डेल्टा नेगेटिव, ये इंट्रैक्शंस करता है और किसी तरीके से इंट्रैक्शंस करे तो उससे एनर्जी क्या होता है, रिलीज होता है। और इस एनर्जी का नाम है हाइड्रेशन एनर्जी। मतलब कि कोई भी आयनिक कंपाउंड को जब वाटर में डिसॉल्व किया जाता है और वो सोलुबल हो जाता है तो उससे एक एनर्जी रिलीज होता है जिसे हम लोग हाइड्रेशन एनर्जी के नाम से जानते हैं। तो कब कोई आयनिक कंपाउंड सोलुबल होगा? आयनिक कंपाउंड सोलुबल होगा कब? अरे भाई, तोड़ने के लिए आपको lattice energy देना पड़ रहा है सिस्टम में, और जब उसको वाटर मॉलिक्यूल्स क्या करे, उसे घेर ले, जब वाटर मॉलिक्यूल्स से घेर लेता है, सॉल्वेट कर लेता है, हाइड्रेट कर लेता है, तो उससे एनर्जी रिलीज होता है। और कोई सिस्टम में जितना एनर्जी रिलीज हो उतना अच्छी बात है। तो सोलुबल होने का कंडीशन है कि हाइड्रेशन एनर्जी ज़्यादा होना चाहिए कंपेयर टू lattice energy. तभी ना, अगर मान लिया जाए, एक एग्जांपल डाटा देते हैं ऐसे ही, मतलब कोई दस एनर्जी रिलीज हो रहा है, है ना, कब, जब हाइड्रेट हो रहा है और आठ खर्च हो रहा है lattice energy के रूप में, तो ओवरऑल दो का प्रॉफिट है। इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। तो सोलुबल तभी होता है जब आपका क्या हो कि जो lattice energy है वो कम हो, किससे, हाइड्रेशन एनर्जी से, है ना, तो ये सिस्टम जाएगा। अब सोलुबल होता है आयनिक कंपाउंड, और अगर नहीं सोलुबल है तो हम लोग कह सकते हैं हाइड्रेशन एनर्जी जो है वो ज़्यादा है, सॉरी कम है कंपेयर टू किससे, lattice energy से। हाइड्रेशन एनर्जी कम है lattice energy से, मतलब कि हाइड्रेटेड होने के बाद उससे एनर्जी कम निकलेगा कंपेयर टू जितना चाहिए उसको तोड़ने के लिए, तो वो टूटता नहीं है, वो सोलुबल इस केस में नहीं होता है। इस केस में सोलुबल हो जाता है और इस केस में जनरली नहीं सोलुबल होता है, नॉट सोलुबल, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अब हम लोग बात करते हैं तो मतलब कि lattice energy और हाइड्रेशन एनर्जी यूज होगा solubility निकालने के लिए। तो lattice energy इक्वल होता है R red in plus R minus, मतलब आर प्लस क्या है रेडियस ऑफ केटायन और आर माइनस क्या है रेडियस ऑफ एनायन। और जबकि जो हाइड्रेशन एनर्जी होता है वो होता है क्या कि ये होता है आर प्लस और इस तरीके से प्लस आर माइनस। तो लगभग दोनों सेम चीज है, लेकिन इसके हिसाब से कुछ ट्रिक है, आप आसानी से किसी का solubility का ऑर्डर निकाल सकते हैं। तो चलिए वो हम ट्रिक्स को जानते हैं जिससे आप solubility का ऑर्डर बता सकते हैं। तो सबसे अच्छा ये है कि देखिए जो आपका solubility है आयनिक कंपाउंड का वो दो फैक्टर पर डिपेंड करता है। पहला क्या, जो solubility है उसको चेक करने के लिए हम लोग दो फैक्टर देख कंसीडर करते हैं, ठीक है, दो फैक्टर कंसीडर करते हैं। जो पहला फैक्टर होता है वो difference of radius of cation and anion, मतलब कि, और दूसरा जो फैक्टर इफेक्ट करता है वो पोलराइजेशन करता है। अगर कोई आयनिक कंपाउंड में पोलराइजेशन हो रहा हो तो उसकी solubility वाटर में घटती है, क्योंकि उसमें कोवैलेंट कैरेक्टर आता है, है ना। तो अगर पोलराइजेशन ज़्यादा होगा तो solubility घटेगा। और जबकि रेडियस से भी निकालते हैं दो तरीके से हम लोग, तो इसके कुछ ट्रिक हैं, आप लोग ध्यान रखिएगा। तो जो सबसे पहला ट्रिक है कि difference of cation and anion अगर जितना ज़्यादा होगा solubility उतना ज़्यादा होगा। फिर से ध्यान रखिएगा कि अगर केटायन और एनायन का कोई भी जो आयनिक कंपाउंड है तो केटायन का कुछ रेडियस होगा और एनायन का कुछ रेडियस होगा, अगर उसके डिफरेंस ज़्यादा है तो solubility ज़्यादा होगा।
एक और कुछ इसमें एडिशनल बात है कि जनरली देखा गया है कि बीई का जो साल्ट होता है वो सबसे ज़्यादा सॉल्युबल होता है। बीई का साल्ट क्या होता है, जनरली सबसे ज़्यादा सॉल्युबल होता है। जबकि अगर ग्रुप वन कंटेन कर रहा है, ग्रुप वन जैसे कि lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium के साथ ये सब एनायन हो, है ना, तो हम रिवर्स कर देंगे वन वाले से। हम क्वेश्चंस के माध्यम से समझाएंगे, रिवर्स ऑर्डर फ्रॉम रूल वन कह सकते हैं हम लोग, है ना। अगर रूल वन मतलब जो रूल वन किससे ऑर्डर आएगा उसका रिवर्स हो जाएगा जब ग्रुप वन के साथ ये सब आपको एनायन दिखे। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चन के माध्यम से हम लोग समझते हैं। तो अभी बताया कि अगर केटायन एनायन के साइज का डिफरेंस ज़्यादा तो solubility ज़्यादा। अगर यहाँ पर देखा जाए तो सारे जगह लिथियम है, मतलब केटायन का साइज क्या है, फिक्स है, तो ये केटायन हो गया। और यहाँ पर एनायन फ्लोरीन क्या है, छोटा, आयोडीन क्या है, बड़ा, तो ये छोटा, और यहाँ पर लिथियम छोटा और आयोडीन क्या, बड़ा। यहाँ पर अगर डिफरेंस चेक किया जाए केटायन एनायन का, तो ये डिफरेंस क्या होगा, ज़्यादा की कम, तो ये डिफरेंस कम होगा, और ये डिफरेंस क्या है, ज़्यादा। केटायन और एनायन के साइज, सॉरी रेडियस का डिफरेंस है, रेडियस मतलब साइज, जितने ज़्यादा रेडियस बड़ा होगा साइज बड़ा होगा, तो ये डिफरेंस ज़्यादा, तो solubility किधर ऑर्डर होना चाहिए, डिफरेंस ज़्यादा तो solubility ज़्यादा, तो ऑर्डर ये है ना। उसी तरीके से अगर यहाँ चेक करें तो यहाँ फ्लोरीन सब में है, यहाँ लिथियम छोटा फ्लोरीन छोटा, यहाँ सीजियम बड़ा और फ्लोरीन छोटा, तो ये डिफरेंस ज़्यादा ये डिफरेंस ज़्यादा, तो डिफरेंस ये ज़्यादा है, है ना। अब डिफरेंस ये ज़्यादा है तो ऑर्डर डिफरेंस ज़्यादा होगा, ज़्यादा उधर हो जाएगा ऑर्डर solubility का। ये आपका लिथियम का साइज छोटा और आयोडीन का साइज क्या बड़ा, और यहाँ सीजियम का भी साइज बड़ा और आयोडीन का भी साइज बड़ा, तो यहाँ पर डिफरेंस, डिफरेंस की बात हो रही है, है ना। तो यहाँ पर डिफरेंस क्या मिलेगा, कम, और यहाँ पर डिफरेंस क्या होगा, ज़्यादा। तो जब ज़्यादा डिफरेंस, जब ज़्यादा डिफरेंस तो आपका solubility का ऑर्डर कुछ इस डायरेक्शन में हो जाएगा। अगर हम लोग यहाँ पर बात करें तो NO3- three minus polyatomic anion है, और पॉलीएटॉमिक एनायन है तो जाहिर सी बात है इसका साइज क्या रहेगा, बड़ा रहेगा, तो NO3 three minus का साइज बड़ा होगा। अब यहाँ पर इसका साइज बड़ा है तो मतलब लिथियम का साइज छोटा, NO3 three minus का साइज बड़ा, और इसका सीजियम का भी साइज बड़ा और NO3 three minus का साइज बड़ा। ये एज ए ट्रिक है कि आप किसी का ऑर्डर बता सकते हो इस तरीके से, आपको रटना नहीं पड़ेगा। तो ये आप हम लोग कह लें तो ये साइज का डिफरेंस ज़्यादा, ये साइज का डिफरेंस कम, मतलब केटायन और एनायन के साइज का डिफरेंस कम, यहाँ पर डिफरेंस कम तो solubility कम, तो मतलब solubility का ऑर्डर ये हो जाएगा। अब इसमें चेक करें तो लिथियम का साइज छोटा, क्लोरेट आयन का साइज बड़ा, तो ये डिफरेंस ज़्यादा और ये डिफरेंस कम, तो डिफरेंस यहाँ कम हो जाएगा केटायन एनायन के साइज का डिफरेंस, तो डिफरेंस कम तो solubility कम, तो ऑर्डर ये।
है ना। एक बात याद रखिएगा कि ओ एच माइनस, है ना, F minus, O two minus, ये सब का साइज आप मान के चलिएगा स्मॉल, है ना, ये सब का साइज क्या मानना है आपको, स्मॉल। तो यहाँ पर lithium hydroxide, sodium hydroxide, potassium hydroxide और सीजियम हाइड्रोक्साइड है। तो लिथियम का साइज छोटा, ओ एच माइनस का भी साइज छोटा, सीजियम का साइज बड़ा और ओ एच का साइज छोटा। तो अब डिफरेंस यहाँ ज़्यादा कैटायन एनायन के साइज का डिफरेंस ज़्यादा तो solubility ज़्यादा, तो ऑर्डर कुछ इस तरीके से हो जाएगा, है ना। तो अब हम लोग बात करते हैं ये B F two M G F. तो एक बात ध्यान रखिएगा कि बी एफ टू क्या है, एक साल्ट है, बी ओ एच का होल टू एक साल्ट नहीं है, जबकि बी एफ टू क्या है, साल्ट है। क्यों? क्योंकि ये कैसे बना होगा दरअसल, दरअसल ये बनना होगा B O H whole two plus H F. तो ये एक तरीके से एसिड है और ये क्या है, बेस है, तो ये क्या हो गया, साल्ट। अब बी एफ टू का साल्ट सबसे ज़्यादा सोलुबल होता है, तो इसका ऑर्डर हमको यहाँ से तुरंत उठा के आगे कर लेते हैं पहले, है ना। तो ये तो हमको पता हो गया अकॉर्डिंग टू सेकंड रूल, आपको याद होगा। तो बी ई एफ टू का सबसे ज़्यादा ऑर्डर। अब इसमें जनरल जो फर्स्ट रूल लगता है वो लग जाएगा। तो यहाँ पर एफ का साइज छोटा और बी ए का साइज बड़ा, डिफरेंस ज़्यादा तो सोलुबल ज़्यादा, तो ऑर्डर ये हो जाएगा, है ना। तो इस तरीके से आप solubility निकाल सकते हो। यहाँ पर बी ई ओ एच का होल टू है, छोटा साइज छोटा साइज, यहाँ पर ये क्या है, बड़ा साइज और ये छोटा साइज, डिफरेंस ज़्यादा, तो इस तरीके से ऑर्डर हो जाएगा। अब B E S O four है तो B E S O four है तो S O four two minus का साइज बड़ा और बी का साइज क्या छोटा, तो ये डिफरेंस ज़्यादा, और यहाँ पर ये बड़ा और ये भी बड़ा, तो डिफरेंस क्या कम। तो यहाँ पर इस तरीके से हम solubility का ऑर्डर निकाल सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए इन दोनों केसेस को गौर से देखिए। अब इन दोनों केसेस में ये क्या है, लिथियम क्या है, ग्रुप वन का है, ये लिथियम क्या है, ग्रुप वन है। सोडियम, तो ग्रुप वन के साथ जब H C O three minus S O four two minus रहे तो रूल वन के हिसाब से क्या हो जाता था, अपोजिट ऑर्डर हो जाता था। लेकिन ये ट्रिक आपको नहीं लिखना है एग्जाम में, एग्जाम में सोलुबल होने का रीजन बताना है कि सोलुबल तभी होगा जब हाइड्रेशन एनर्जी ज़्यादा होगा कंपेयर टू किससे, lattice energy से, और सोलुबल तब नहीं होगा जब lattice energy ज़्यादा होगा हाइड्रेशन एनर्जी से। अब यहाँ पर देखा जाए कि लिथियम है तो इसका साइज छोटा और एच ओ सी साइज बड़ा, तो सोलुबल ये होना चाहिए। लेकिन आपको रूल थ्री में बताए थे कि ऑर्डर इससे क्या हो जाएगा, रिवर्स, तो ये सोलुबल ज़्यादा होना चाहिए तो सोलुबल ये क्या होगा, कम होगा ऑर्डर ये, है ना। उसके बाद ये भी क्या है, ग्रुप वन मेटल के साथ है, ग्रुप वन मेटल के साथ है तो इसका भी ऑर्डर क्या हो जाएगा, वैसे ही जैसे इसका हुआ कि लिथियम सोचा इसका बड़ा तो सोलुबल ये ज़्यादा होना चाहिए था अकॉर्डिंग टू रूल। लेकिन रूल थ्री अब हमको क्या कह रहा है कि वन से क्या होगा, रिवर्स, क्योंकि ग्रुप वन का साल्ट, सॉरी ग्रुप वन के साथ ये सब एनायन हो तो रिवर्स हो जाता है, तो ऑर्डर क्या हो जाएगा यही, है ना।
तो इस तरीके से हम solubility of ionic compound निकाल सकते हैं और एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में इस तरीके को देखने को मिलता है और कुछ स्टेप याद रख के इस तरह के क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर सकते हैं, मतलब कि पूरा इसको रट्टा नहीं मारना है, दो तीन ट्रिक है उसके हिसाब से आपका काम चल जाता है। अब ये कुछ है, इसमें पोलराइजेशन इफेक्ट देखने को मिलता है। अब पोलराइजेशन किस में ज़्यादा होगा, तो पोलराइजेशन उसमें ज़्यादा होता है भाई जब कैटायन का साइज क्या हो, छोटा, और एनायन का साइज बड़ा। अब इस यहाँ देखा जाए तो ये एनायन सबसे छोटा है, एनायन सबसे बड़ा, तो पोलराइजेशन ज़्यादा, पोलराइजेशन ज़्यादा होने से उसमें कोवैलेंट कैरेक्टर आता है, तो उसकी solubility घटती है किसमें, आयनिक कंपाउंड में। तो इसमें सबसे ज़्यादा सॉल्युबल क्या होगा, ये। उसी तरीके से इसमें अगर चेक किया जाए तो इसमें भी अगर हम देखें तो इधर जा रहे हैं तो solubility बढ़ेगा, क्यों, क्योंकि यहाँ पर आई माइनस का साइज बड़ा तो एच जी प्लस ज़्यादा खींचेगा तो उसमें कोवैलेंट कैरेक्टर आएगा, तो उसका solubility वाटर में क्या होगा, घटेगा। तो इसमें ये solubility का ऑर्डर हो जाएगा वाटर में। इसमें चेक किया जाए अगर तो इसमें भी वही बात है कि सब में पीबी क्या है, पीबी टू प्लस है, तो यहाँ पर एफ माइनस है, यहाँ आई माइनस है, तो इसका पोलराइजेशन ज़्यादा तो solubility कम, तो इसमें पोलराइजेशन का इफेक्ट होगा, मतलब कि solubility जो होगा वाटर में वो क्या होगा, घटेगा, अगर पोलराइजेशन क्या होगा, पोलराइजेशन क्या होगा, बढ़ेगा, तो ध्यान रखिएगा। अब इसमें चेक किया जाए तो ये एफ ई, ये अगर देखा जाए तो इसमें अगर हम देखें तो ये क्या है, F E O H two में एफ ई क्या है, प्लस टू है, और ये एफ ई क्या है, प्लस थ्री है। तो ये चार्ज बढ़ता है तो पोलराइजेशन बढ़ता है, पोलराइजेशन बढ़ेगा तो solubility क्या होगा, घटेगा, तो ये ज़्यादा सॉल्युबल होगा। अब इसमें इन दोनों में चेक किया जाए तो ये क्या है, एन ए प्लस और ये क्या है, एम जी टू प्लस, तो पोलराइजेशन इसमें ज़्यादा होगा तो solubility क्या होगा, घटेगा, है ना। तो पोलराइजेशन जो है अभी बताए थे कि जो पोलराइजेशन है वो किस पे डिपेंड करता है, charge of cation and size of cation, ठीक है। चार्ज बढ़ता है केटायन का तो पोलराइजेशन बढ़ता है, साइज छोटा होता है उतना पोलराइजेशन होता है केटायन का। एनायन में साइज जितना एनायन का बड़ा होगा उतना ज़्यादा पोलराइजेशन होगा, और अगर चार्ज एनायन का बढ़ता है उतना ज़्यादा पोलराइजेशन होता है। फजन्स रूल्स है ये, है ना। तो इसमें इसमें पोलराइजेशन ज़्यादा होगा तो solubility क्या होगा, कम, तो solubility इसका ज़्यादा होगा वाटर में। अब N A C L C U C L में फजन्स रूल्स के अनुसार सी यू जो प्लस होता है इसमें स्यूडो इनर्ट कॉन्फ़िगरेशंस होता है, और स्यूडो इनर्ट कॉन्फ़िगरेशंस होने से पोलराइजेशन ज़्यादा होगा, पोलराइजेशन ज़्यादा होगा तो कोवैलेंट कैरेक्टर ज़्यादा होगा, तो solubility कम होगा। तो इसमें ये, अब ये वाले में अक्सर बुक में दिखा मिलेगा साइज पे, लेकिन जो थ्री डी जो डी ट्रांजिशन मेटल होता है, ट्रांजिशन मेटल में थ्री डी, फोर डी और फाइव डी में अगर डाउन द ग्रुप जाते हैं तो जेड इफेक्टिव जनरली अगर कह ले तो अब थ्री डी, फोर डी और फाइव डी में अगर हम देखें जाएं तो Z N two plus, C D two plus और एच जी क्या है टू प्लस। तो पोलराइजेशन करने का काम एच जी टू प्लस ज़्यादा करता है, तो पोलराइजेशन ज़्यादा होगा इसमें तो कोवैलेंट कैरेक्टर क्या होगा ज़्यादा, तो सॉल्युबिलिटी कम, तो इसमें इस तरीके से ऑर्डर होगा। तो ये कुछ ट्रिक था जिसके माध्यम से आप विद इन पाँच सेकेंड किसी भी आयनिक कंपाउंड का सॉल्युबिलिटी आप बता सकते हो। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।